और हम लोग मुफ्त में लोगों को स्वास्थ्य के प्रति भी हम लोग का बहुत बड़ा विजन है।
अभी छोटा सा पौधा है, बड़ा होगा तो फल देगा। हमारे बीच प्रवीण यादव हैं। वैसे तो ये नाम में युवराज लगाते हैं, लेकिन जानते हैं कि आपने जो फाउंडेशन बनाया है उस फाउंडेशन का क्या कुछ नाम है और क्या कुछ उद्देश्य है आपके फाउंडेशन का।
सबसे पहले तो हम DBN news को युवराज प्रवीण फाउंडेशन की ओर से धन्यवाद देते हैं कि आपने आज समय निकाल करके हम लोगों के बातों को अपने मीडिया के माध्यम से लोगों तक पहुंचाने का काम करेंगे। हमारा फाउंडेशन का नाम है युवराज प्रवीण फाउंडेशन और हमने ये फाउंडेशन बहुत कुछ सोच समझ के बनाया है, क्योंकि हमारे जो क्षेत्र का और यहाँ इस Bihar का darbhanga का ज़रूरत आज हमको लगा कि एक फाउंडेशन बनाना चाहिए, इसका बहुत ज़्यादा यहाँ पे ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पे हमने देखा है कि कई तरह का फाउंडेशन बनते हैं और बंद हो जाता है और काम नहीं कर पाते हैं। कई लोग ये लोक सेवा के नाम पे फाउंडेशन ट्रस्ट बना देते हैं, काम नहीं करते हैं। तो हमारा जो फाउंडेशन का मुख्य उद्देश्य है, हम लोग शिक्षा के क्षेत्र में, खेल कूद के क्षेत्र में, सिंचाई के क्षेत्र में, कृषि के क्षेत्र में, पशुपालन के क्षेत्र में और बच्चों की देखभाल के क्षेत्र में हम लोग काम करेंगे।
प्रवीण जी, हम चाहते हैं, क्योंकि दरअसल आज के समय में होता क्या है कि लोग फाउंडेशन तो बना लेते हैं, हमने ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा है जो फाउंडेशन का निर्माण करते हैं, फाउंडेशन बनाते हैं, लेकिन उनका जो मकसद होता है वो कुछ और होता है। आपका क्या कुछ मकसद है? क्योंकि आपने अच्छा कहा है कि शिक्षा के जगत में, खेल के जगत पे और कृषि के क्षेत्र में हम कई प्रोग्राम, लेकिन हम देखिए, अगर आप निष्ठा के साथ, सच्ची ईमानदारी के साथ अगर आपने फाउंडेशन का निर्माण किया है और उस फाउंडेशन का वाकई में आपका नियत साफ है तो उस फाउंडेशन को क्रिएट किए हैं, वो चलेगा भी। लेकिन शिक्षा के जगत में आपने जब सवाल किया है, हम चाहते हैं, क्योंकि आज के समय में बहुत ऐसे बच्चे हैं जो शिक्षा से वंचित हैं, गार्जियन मजबूर हैं, आर्थिक कमज़ोर हैं, पढ़ा नहीं पा रहे हैं, वैसे बच्चों के लिए आपके पास क्या कुछ, उनके लिए क्या कुछ आपके पास में योजना है, क्या कुछ योजना बना रहे हैं उनके लिए?
देखिए, हम लोग का जो युवराज प्रवीण फाउंडेशन है, इसका मुख्य लक्ष्य है ऐसे लोग को चिन्हित करना जो गरीब तबके से लोग आते हैं, दलित तबके से हैं, अल्पसंख्यक तबके से हैं, जिनको जिनके गार्जियन के पास सामर्थ्य नहीं कि अपने बच्चे को अच्छे स्कूल में और अच्छे शिक्षा दे पाएँ, तो ऐसे लोगों को हम लोग चिन्हित करके उनको ट्यूशन करवाने का काम करेंगे, उनको पढ़ने वाला पाठ्य सामग्री मुहैया कराने का काम करेंगे। और हम लोग घूम घूम करके प्रत्येक प्रखंड में, प्रत्येक टोला पंचायत वाइज हम लोग का टीम रहेगा, युवराज प्रवीण फाउंडेशन का टीम, वो लोग घूमेंगे और वो लोग देखेंगे कि कौन ऐसे लोग हैं जिनको इस चीज़ का ज़रूरत है, जो सामर्थ्य नहीं है जिनमें शिक्षा प्राप्त करने का, ऐसे लोग हम चिन्हित करके हम लोग उन लोगों को पढ़ाने का काम करेंगे। और हम लोग ने एक अच्छा प्लान किया है कि हम लोग प्रत्येक पंचायत लेवल पे कंप्यूटर प्रशिक्षण शिविर भी जो है पंद्रह दिवसीय लगाने का काम करेंगे।
और उसके बाद हम लोग का जो जैसे गांव में जो कोचिंग वोचिंग चलता है तो हम लोग का युवराज प्रवीण फाउंडेशन का टीचर रहेगा, वो वहाँ पे कैंप लगा करके मुफ्त में पाठ्य सामग्री के साथ साथ शिक्षा भी देने का काम करेंगे। और ये काम हम लोग बहुत जल्द करने वाले हैं। और हम लोग का दूसरा एक प्लान है कि हम लोग प्रत्येक पंचायत स्तर पर मुफ्त आपको चिकित्सा शिविर भी लगाने का काम करेंगे। हम लोगों ने यहाँ के अच्छे अच्छे डॉक्टरों से बात किया है, उन्होंने भी बोला है कि हम लोग समय देंगे। और हम लोग मुफ्त में लोगों को स्वास्थ्य के प्रति भी हम लोग का बहुत बड़ा विजन है, जो हम लोग बहुत जल्द आप लोगों को देखने को मिलेगा। और अभी जो शिक्षा के क्षेत्र में हम लोग जो है ना, अभी ये जो फाउंडेशन है ना, अभी ये एक तरह से एक पेड़ लगाया है गया, नया है, और इसमें अभी टहनी लगना और फल खिलना बहुत कुछ बहुत कुछ अभी बाकी है।
छोटा सा पौधा है, बड़ा होगा तो फल देगा। अभी छोटा सा पौधा है, बड़ा होगा तो फल देगा, यही उद्देश्य है प्रवीण यादव का। वैसे इनका नाम प्रवीण कुमार है और ये किसी परिचय के मोहताज नहीं है। दरअसल क्यों मैंने कहा कि किसी परिचय के मोहताज नहीं है, क्योंकि छात्र राजद के जिला अध्यक्ष, क्योंकि राजनीति की शुरुआत छात्र जीवन से ही होता है और जो लोग छात्र जीवन से अपने राजनीति का शुरुआत करते हैं वो शिखर पे पहुंचते हैं। आप जिनकी भी बात कीजिएगा वो अगर बड़े नेता बने हैं तो छात्र आंदोलन से, और छात्र नेता से ही वो नेता बनते हैं। तो नेता जो बनाने का जो क्रिएशन है वो है छात्र जीवन। तो छात्र जीवन से इनका राजनीति जीवन भी शुरुआत हुआ है और इसी जीवन में ये एक फाउंडेशन बना है, युवराज प्रवीण फाउंडेशन। इस फाउंडेशन के माध्यम से हमारी जो बात हो रही है वो प्रवीण कुमार से हो रही है। प्रवीण कुमार बता रहे हैं कि हम शिक्षा के जगत में, हम खेल के जगत में, हम कृषि के जगत में। अच्छा प्रवीण जी, हम सब कुछ आपका ठीक है, अच्छी बात है। शिक्षा के जगत में आप अच्छा काम कर लेंगे, स्वास्थ्य के जगत में, कृषि के जगत में कैसे आप काम कर पाएंगे?
देखिए, हम लोग का जो मुख्य मकसद है जन कल्याण, लोगों को, गरीब लोगों को कैसे फ़ायदा पहुंचाया जाए। हम लोग कृषि के क्षेत्र में ये काम करेंगे, जो कृषि के जो जानकार लोग हैं उन लोगों का कैंप लगेगा गांव स्तर पे, और हम लोग किसानों का एक बैठक बुलाएंगे, उसमें उनको जानकारी दिया जाएगा सही तरीका क्या है खेती करने का, और हम लोग के टीम के तरफ से उनको कृषि उपकरण भी मुहैया कराया जाएगा। और देखिए, हम लोग कृषि के क्षेत्र में ही नहीं, हम लोग सिंचाई के क्षेत्र में, पेयजल के क्षेत्र में, जो मृदा अवस्था में जो लोग हैं, जो लाचार व्यक्ति हैं, जो वृद्धा, जो विधवा महिला है, उन लोगों को पेंशन भी मुहैया कराने का हम लोग का ट्रस्ट काम करेगी। और कृषि के क्षेत्र में हम लोगों ने प्लान किया है, जो कृषि के जानकार लोग हैं, सिंचाई विभाग के जो जानकार लोग हैं, उन लोगों का हम लोग कैंप पंचायत स्तर पर लगाने का काम करेंगे।
देखिए, सोच तो अच्छी है, अब नीयत कितना साफ है प्रवीण जी का ये तो थोड़े दिन के बाद पता चलेगा। मैंने बात की शुरुआत ही की थी कि आज के समय में फाउंडेशन तो बहुत सारे बन रहे हैं, लेकिन उस फाउंडेशन का सही इस्तेमाल कौन कर रहे हैं? क्योंकि फाउंडेशन बना करके आज लोग समाज को गुमराह कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उसी फाउंडेशन में कुछ ऐसे भी फाउंडेशन हैं जो क्षेत्र में काम कर रहे हैं। दरअसल आज जो हमारा प्रोग्राम था, हम चलते चलते आ गए आज बिरौल प्रखंड और बिरौल प्रखंड का ये है नेवड़ी पंचायत। तो हम नेवड़ी पंचायत में इस समय हैं और व्यक्ति विशेष जो खास प्रोग्राम है उस प्रोग्राम के तहत आज हम जानने का प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि एक फाउंडेशन का निर्माण किया गया है प्रवीण कुमार के द्वारा। नाम भी उसी प्रकार का है, युवा प्रवीण युवराज प्रवीण फाउंडेशन। संगठन का नाम भी उसी तरह उसी तरह का है, क्योंकि अपने नाम पे इन्होंने फाउंडेशन रखा है। हम दरअसल बताना ये चाह रहे थे कि आज के समय में बहुत सारे फाउंडेशन बन रहे हैं, लेकिन उसकी ज़मीनी हकीकत बहुत कम होता है। अब देखते हैं कि युवराज प्रवीण फाउंडेशन ज़मीन पे कितना काम करेगा। ये तो थोड़ा सा और समय आने दीजिए, क्योंकि अभी कहा गया है कि अभी का मतलब ये है कि अभी तो शुरुआत है, अभी तो ये कदम रखे हैं फाउंडेशन की दुनिया में। कहने का मतलब ये है कि शिक्षा में इन्होंने कहा है कि जो गरीब बच्चे हैं, जो पढ़ना चाह रहे हैं और वो असमर्थ हैं, तो वैसे बच्चों के लिए विशेष इनके पास में प्रोग्राम है, व्यवस्था है कि ये टीचर रखेंगे, प्राइवेट टीचर रख करके और उस बच्चे को पढ़ाएंगे। अब देखते हैं कि इनका जो ये फार्मूला है कितना सक्सेस होता है। नंबर दो, इन्होंने कहा है कि जो किसान, क्योंकि आज के समय में बहुत सारे ऐसे किसान हैं, आप देखते होंगे आए दिन न्यूज़ आपको मिलता होगा कि किसान आत्महत्या कर रहा है, तो वैसे किसान जो असमर्थ हैं उनके लिए कहीं ना कहीं आर्थिक मदद का भी ये फाउंडेशन काम करेगा। वो भी क्योंकि आज के समय में वैसे लोग भी हैं जो गुमराह कर रहे हैं, फाउंडेशन को भी गुमराह कर रहे हैं, तो वैसे जांच पड़ताल के बाद ये उन लोगों की भी आर्थिक मदद करेंगे। ये शुरुआत है, अभी अकेले हैं, चलेंगे, मंजिल मिलेगी, इनके साथ कारवां बनेगा। अब वो कारवां कितना प्रवीण कुमार का साथ देगा ये तो समय बताएगा। तो आज के लिए इतना ही, क्योंकि हमारा जो प्रोग्राम था विशेष व्यक्ति विशेष प्रोग्राम था, उसमें आज हम बात कर रहे हैं प्रवीण कुमार से। युवराज प्रवीण फाउंडेशन के नाम से एक संस्था का निर्माण किया गया है और ये संस्था स्वास्थ्य, शिक्षा और कृषि के क्षेत्र में काम करेगी।